Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friend, आज हम बात करेंगे धर्मनिरपेक्षता और शिक्षा की। ये जो टॉपिक हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं, अगर मैं बात करूं प्रॉपर तरीके से कानपुर यूनिवर्सिटी की तो ये आपका पेपर सेकंड रहेगा, और अगर मैं बात करूं लखनऊ और प्रयागराज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए तो ये जो सब्जेक्ट है सामाजिक परिप्रेक्ष्य, ये आपका पेपर वन के साथ ही अटैच है, पेपर वन के साथ ही इसको जोड़ दिया गया है। लेकिन टॉपिक आपका जरूर मिलेगा, आपका टॉपिक ये है आपके, अ, सिलेबस में, ठीक है, धर्मनिरपेक्षता और शिक्षा। तो आप सभी के लिए, चाहे आप लखनऊ से हो, कानपुर से हो, प्रयागराज से हो, क्लास आपके लिए बहुत ही, अ, हेल्पफुल होने वाली है। और अगर आप इसको एंड तक देख लेते हैं तो पूरा टॉपिक आपके क्लियर हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। देखिएगा, अ, इसकी तीन क्लासेज हो चुकी हैं और ये आज आपकी क्लास नंबर फोर है। जो तीन क्लासेज आपने नहीं देखी उनको देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है तो वहां से आप देख सकते हैं। धर्मनिरपेक्षता और शिक्षा, Secularism and Education होता क्या है समझते हैं। वैदिक दृष्टि से धर्म का अर्थ धारण करता है। धर्म का अर्थ क्या होता है? धारण करता, जिसको हम धारण करते हैं, अर्थात जो कुछ हम धारण करते हैं वही हमारा धर्म है। कैसे भाई? हम आप सब अपने अपने धर्म के अनुसार, हमारी पोशाक यानी हमारे वस्त्र भी धर्म के अनुसार होते हैं, कह सकते हैं। हमारी बोलचाल, हमारी भाषा, हमारे हाव भाव, हमारे आचार विचार, हमारी संस्कृति सब हमारे धर्म के अनुसार ही होते हैं। इस दृष्टि से मानव शरीर के रूप में हमारे कर्तव्य ही धर्म है। मानव शरीर के रूप में हमारे कर्तव्य ही धर्म है। जो कुछ हम कर्तव्य कह रहे, कर रहे हैं वही हमारा धर्म है, यानी कर्म ही धर्म है। किंतु व्यवहारिक रूप में हम समाज में प्रचलित हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध आदि पंथों या संप्रदायों को ही धर्म के रूप में ग्रहण करते हैं। अगर बात करें, अ, जो है वैदिक दृष्टि से तो हमारा कर्म ही धर्म है, लेकिन अगर बात करें व्यवहारिक रूप में तो समाज में जो प्रचलन में है, तुम हिंदू हो, वो मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, जैन, बौद्ध, इनको ही हम धर्म मानते हैं। जबकि सबसे बड़ी बात है कि हमारा कर्म ही धर्म है, जो कुछ हम धारण करते हैं वही हमारा धर्म है। ठीक है, आगे समझते हैं। धर्म मानव जीवन के सभी पक्षों को प्रभावित करने वाली वह व्यापक अभिवृत्ति है जो सर्वाधिक मूल्यवान, बहुत अधिक मूल्यवान, पवित्र, सर्वज्ञ और शक्तिशाली समझे जाने वाले आदर्श और अलौकिक उपास्य विषय के प्रति अखंड आस्था तथा पूर्ण प्रतिबद्धता के फलस्वरूप उत्पन्न होती है और जो मनुष्य के दैनिक आचरण तथा प्रार्थना, पूजा पाठ, जप तप आदि बाह्य जितने भी बाहरी कर्मकांड हैं उनमें अभिव्यक्त होती है। अगर हम आगे बात करें तो धर्म की जो व्याख्या है करना बहुत कठिन है, ठीक है। लोग धर्म को अपने अनुसार मानते हैं, अपने हिसाब से मानते हैं। कोई धर्म को प्रार्थना और पूजा मानता है तो कोई इसे आंतरिक चेतना मानता है। श्रीमद् भगवत गीता में कर्म को धर्म माना गया है कि आपका कर्म ही धर्म है। धर्म को मोक्ष या ईश्वर प्राप्ति का साधन माना जाता है कि धर्म के माध्यम से ही आप मोक्ष को प्राप्ति कर सकते हैं, ईश्वर की प्राप्ति भी आप धर्म के माध्यम से ही कर सकते हैं। धर्म के बताए हुए मार्ग पर ही चलते हुए हम विशेष अनुभव को प्राप्त कर सकते हैं और ऐसा कहा गया है कि प्राणी का सर्वोच्च स्तर ही मोक्ष की प्राप्ति है। भारत को सॉरी धर्म को भारत में आत्मज्ञान और आत्मबोध का ही प्रत्यय माना जाता है। यह मानव सेवा से जुड़ा हुआ है। प्रत्येक धर्म मानव सेवा को ही सर्वोच्च मानता है कि हर एक धर्म, चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, कोई भी धर्म हो, सभी धर्मों का एक ही लक्ष्य है और वो एक ही चीज को सर्वोच्च मानता है, वो है मानव की सेवा, इंसान की सेवा, जीवों पर दया, है ना। कुछ लोग धर्म का मुख्य आधार सत्यम शिवम सुंदरम को मानते हैं। चलिए आगे बात करते हैं इसकी परिभाषाओं की। देखिए धर्म क्या है? धर्म एकीकरण और समन्वय का सिद्धांत है। धर्म सिर्फ विश्वास नहीं, व्यवहार है। सिर्फ दृढ़ नहीं, आचरण है। सिर्फ आस्था नहीं बल्कि क्रिया है। धर्म में मानव का संपूर्ण व्यक्तित्व शामिल होता है। तो डिफरेंट ये हमने धर्म को समझ लिया। धर्मनिरपेक्षता को पढ़ने के लिए आपको पहले धर्म समझना होगा। उसके बाद अब हम बात करेंगे धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या है, उसकी परिभाषाएं क्या हैं, और इसी तरह आगे फिर इसके उद्देश्य क्या हैं और इसके आवश्यक तत्व क्या हैं। इन सभी को समझते हुए संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाज की क्या प्रमुख विशेषता है, पूरा चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे। पूरे कॉन्सेप्ट को बहुत ही आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। देखिएगा अर्थ और परिभाषाओं की बात करते हैं। धर्म निरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है बिना किसी धर्म के आधार पर निर्णय लेना और काम करना। बिना किसी धर्म के आधार पर, किसी धर्म को केंद्र में ना रख करके, किसी धर्म पर फोकस ना करके, बिना किसी धर्म के बेस पे अपने निर्णय लेना, अपना काम करना, वही धर्मनिरपेक्षता है। व्यवहारिक रूप में धर्मनिरपेक्षता एक सामान्य मानवीय भावना है जो उच्च एवं श्रेष्ठ विचारवान मनुष्यों के अंदर पाई जाती है। धर्मनिरपेक्षता किसके अंदर पाई जाती है? जो उच्च और श्रेष्ठ विचारवान लोग होते हैं वो धर्म से ऊपर उठ करके धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं।
क्योंकि इसमें हम किसी भी धर्म को आधार नहीं मानते। जब व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के धार्मिक विचारों, मूल्यों और विश्वासों को सहन करता है और उनका बिना किसी भेदभाव के सम्मान करता है, तो इस विचारधारा को हम धर्मनिरपेक्षता कह सकते हैं। यानी कि ऐसा नहीं कि हम अपने ही धर्म को श्रेष्ठ बताएं, सभी धर्म अपने आप में श्रेष्ठ हैं, सभी के विचार, सभी के मूल्य, सभी के विश्वास, है ना, सभी की संस्कृति, सब क्या है, सब अपना अपना सबका श्रेष्ठ है, कोई भी धर्म किसी से कम नहीं है। तो अगर हम अपने धर्म को श्रेष्ठ मानते हुए दूसरे व्यक्ति के उसके भी धार्मिक विचारों, उसके भी मूल्यों, विश्वासों को अगर हम सहन करते हैं और बिना किसी भेदभाव के, बिना तर्क वितर्क के पूरा सम्मान करते हैं दूसरे धर्म का, तो इस विचारधारा को ही हम धर्मनिरपेक्षता कह सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि हम किसी पर्टिकुलर धर्म को आधार नहीं मान रहे हैं, क्योंकि मनुष्य समाज का ही एक अंग है और वह सामाजिक प्राणी है। आगे बढ़ते हैं। जब से मानव सभ्यता का उदय हुआ है तभी से प्रेम, स्नेह, दया, सहयोग और सहनशीलता के रूप में धर्मनिरपेक्षता का प्रचलन या यूं कहें कि शुभ आरंभ हो गया है। धर्मनिरपेक्षता और पंथ निरपेक्ष दोनों ही अपने अंदर समान भावना रखते हैं और वर्तमान समय में हम जिस धर्मनिरपेक्षता को स्वीकार करते हैं वही पंथ निरपेक्षता भी है। धर्मनिरपेक्षता अंग्रेजी के Secularism शब्द का हिंदी रूपांतरण है, यानी कि धर्मनिरपेक्षता को हम इंग्लिश में Secularism कहते हैं। सेकुलर शब्द का आविष्कार जीजे होलियोक ने किया था। किसने? जीजे होलियोक ने किया था। और इसकी जो परिभाषाएं हैं धर्मनिरपेक्षता की, इनको समझते हैं। महात्मा गांधी के अनुसार कहा गया है, हम सभी धर्मों एवं विश्वासों का समान आदर प्रदान करते हैं, यानी सभी धर्म और सभी विश्वासों को समान आदर, समान भावना, सभी का सम्मान करते हैं बराबर। हम सर्वधर्म समभाव में आस्था रखते हैं, यानी सभी धर्मों में समान भावना होनी चाहिए। चैम्बर शब्दकोश के अनुसार लिखा है, धर्मनिरपेक्षता वह विश्वास है जो राज्य, नैतिकता, शिक्षा आदि को धर्म से स्वतंत्र रखे, वही धर्मनिरपेक्षता है। अब देखिए धर्मनिरपेक्षता के उद्देश्य क्या हैं, इनको समझते हैं। पहला उद्देश्य हमारा लिखा है कि धर्म का अनावश्यक प्रवेश और दबाव नहीं, यानी कि आप किसी भी व्यक्ति को दबा जो है दबाव में ला करके किसी धर्म में प्रवेश नहीं करा सकते, किसी पर दबाव नहीं बना सकते। ठीक है, धर्म निरपेक्षता का सबसे प्रमुख उद्देश्य यह है कि किसी भी राज्य की नैतिकता अथवा तथा शिक्षा आदि पर किसी भी प्रकार के धर्म का अनावश्यक प्रवेश और दबाव नहीं होगा। हम किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती अपने धर्म में नहीं ला सकते, धर्म परिवर्तन नहीं करा सकते। हम किसी को यह नहीं कह सकते कि तुम पूजा पाठ मत करो, तुम जो है दूसरे धर्म में आस्था रखो, या जो है कि दूसरे धर्म में तुम क्यों हो, तुम इस धर्म में आस्था रखो। हम किसी पर कोई दबाव नहीं बना सकते, सबको अपनी अपनी स्वतंत्रता है। प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के अस्तित्व को बिना प्रभावित किए अपने कार्य और व्यवहार में निरंतर लगा रहेगा, कोई किसी पर दबाव नहीं बनाएगा।
भारत में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है राज्य द्वारा किसी भी धर्म को आश्रय न दिया जाना, यानी राज्य जो है वह किसी भी पर्टिकुलर धर्म को आधार नहीं मानेगा, किसी भी पर्टिकुलर धर्म के आधार पर लोगों को जागृत नहीं करेगा। पूरे राज्य की बात हो रही है, लोगों पर दबाव नहीं बनाएगा, लोगों को किसी भी विशेष धर्म के साथ जुड़ने के लिए नहीं कहेगा, है ना। तो इसका मतलब यह है कि प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के अस्तित्व को बिना प्रभावित किए अपने अपने काम में, अपने अपने व्यवहार में निरंतर लगा रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात करते हैं। धर्मनिरपेक्षता का उद्देश्य यह भी है धर्मनिरपेक्ष राज्य की प्राप्ति हो। प्रत्येक व्यक्ति या नागरिक को जहां समान अवसर प्राप्त हो और जहां धर्म के आधार पर नागरिकों के क्रियाकलापों में व्यवधान नहीं डाला जाए, नागरिकों की जो भी एक्टिविटीज हैं उसमें व्यवधान न डाला जाए, यही इसकी विशेषता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य वह है जो धर्म से अलग हो और किसी भी धर्म में आस्था नहीं रखता हो। बात समझ में आई? धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब क्या है? जो धर्म से अलग हो और किसी भी धर्म में आस्था नहीं रखता हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब धर्मनिरपेक्षता के कुछ आवश्यक तत्व हैं, इनको समझते हैं। ओके, इसेंशियल्स ऑफ Secularism. देखिए फर्स्ट वन पॉइंट कहता है धार्मिक सहिष्णुता से बुद्धिवाद का विकास, यानी development of intellectualism with religious tolerance. इसके अंतर्गत व्यक्ति प्रत्येक धर्म के प्रति उदार सहिष्णुता की भावना रखता है और वह सभी धर्मों का आदर करता है। यह धार्मिक नास्तिकवाद की आस्था न होकर के धार्मिक सह अस्तित्व की अवस्था है। इसमें धार्मिक संकीर्णता का कोई स्थान नहीं होता है। जैसे आदिम काल में प्रत्येक घटना को धर्म और परमात्मा की देन माना जाता था, लेकिन धार्मिक कट्टरता के स्थान पर शारीरिक, कह सकते हैं कि तार्किक दृष्टि से सोचने और बुद्धिवाद से कार्यकरण संबंधों की जानकारी बढ़ी और वास्तविक कारणों की जानकारी हुई, तो धर्म की बजाय व्यवहारिक अनुभवों को विशेष महत्व प्रदान किया जाने लगा। और आज के युग में तार्किक और व्यवहारिक बातों को ही उपयुक्त और समाज के हित के उपयोगी माना जाता है, समाज के हित में माना जाता है। धार्मिकता की न्यूनता से सांसारिकता या लौकिकता पर कम बल। देखिए, धर्मनिरपेक्षता में धर्म की न्यूनता के कारण परलोक या अलौकिक विश्व के बजाय इस लोक से संबंधित सांसारिक कर्तव्य पर विशेष बल दिया जाता है। इससे लोगों पर धर्म का उतना आवश्यक नियंत्रण नहीं होता जितना समाज का आवश्यक नियंत्रण होता है। इसमें कहा गया है कि इस लोक से संबंधित सांसारिक कर्तव्यों पर विशेष बल दिया जाता है, यानी संसार में जो भी आपके कर्तव्य हैं उन पर अधिक बल दिया जाता है, और जब कर्तव्यों पर अधिक बल दिया जाता है तो धर्म का इतना ज़्यादा नियंत्रण नहीं रहता जितना उस पर समाज का रहता है। ओके, अगला इसका जो आवश्यक तत्व है वो है समानता और बंधुत्व।
इसमें सभी धर्मों के लोगों को समान विकास के अवसर प्रदान किए जाते हैं। क्या? समान विकास के अवसर प्रदान किए जाते हैं। भाई समानता है सबके प्रति, ठीक है, कोई ऊंचा नीचा नहीं है, किसी कोई जाति भेदभाव नहीं, किसी को भी धर्म और जाति के नाम पर हतोत्साहित नहीं किया जाता, डिस्करेज नहीं किया जाता। सबको अपने अपने विशिष्ट क्षेत्रों में समान विकास के अवसर आसानी से सुलभ हो जाते हैं। आगे देखिए फोर्थ वन पॉइंट कहता है लचीलापन एवं वैज्ञानिक अवधारणा। धर्मनिरपेक्षता जीवन के प्रति एक विशेष प्रकार का दृष्टिकोण है। यह बदलती हुई परिस्थितियों एवं व्यवहार के तरीकों के साथ बदलता जाता है। इसमें बदलती हुई बदलती एवं परिस्थितियों के साथ आसानी से अनुकूलन की क्षमता होती है, क्योंकि ये कट्टरता पर आधारित न होकर के विवेक पर आधारित होता है। और यह एक वैज्ञानिक अवधारणा है। कैसी अवधारणा है? वैज्ञानिक अवधारणा है। ये देखिए धर्मनिरपेक्षता के कुछ आवश्यक तत्व हैं। पहला है धार्मिक सहिष्णुता से बुद्धिवाद का विकास, दूसरा धार्मिकता की न्यूनता से सांसारिकता या लौकिकता पर कम बल, और तीसरा है हमारा समानता और बंधुत्व भाईचारे की भावना, सभी को समान अवसर प्राप्त हो, लचीलापन और वैज्ञानिक अवधारणा। ठीक है, अब हम बात करेंगे संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाज की कुछ प्रमुख विशेषताएं, बहुत इंपॉर्टेंट। अब आपको बहुत डीपली पढ़ना जरूरी है क्योंकि आपका वेरी शॉर्ट भी आएगा, शॉर्ट भी आएगा, और वेरी शॉर्ट और शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस रहते हैं जिनमें आपको एग्जैक्ट लिखना है, क्लियर लिखना है, आप जिनमें अपनी कहानी नहीं लिख सकते, लॉन्ग में थोड़ा बहुत चल जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाज की प्रमुख विशेषताएं, देखिए सभी धर्मों के लोगों के साथ एक समान व्यवहार किया जाए। कैसे? धर्मनिरपेक्ष समाज में सभी धर्मों को मानने वाले लोगों के साथ एक समान व्यवहार किया जाता है। किसी को, अ, किसी भी, अ, विशेष धर्म को, अ, प्रमुख ना मान करके सभी धर्मों को बराबर सम्मान दिया जाता है, क्योंकि समाज और राज्य किसी भी तरीके से किसी धर्म विशेष को बढ़ावा नहीं दे सकता। कोई भी समाज या कोई भी राज्य किसी भी विशेष तरीके से किसी भी धर्म को बढ़ावा नहीं दे सकता, लोगों पर दबाव नहीं बना सकता, प्रेशर नहीं बना सकता कि तुम इस धर्म को मानो। इसलिए धर्मनिरपेक्ष समाज में व्यक्ति समभाव की भावना होती है, यानी कि सभी व्यक्तियों के प्रति समान भावना, उनको एक ही दृष्टि से देखा जाता है, चाहे वो किसी भी धर्म या संप्रदाय, जाति, समूह कहीं से भी आते हों, सभी को एक ही नजरिए से देखा जाता है। धार्मिक स्वतंत्रता होती है। धार्मिक, धर्मनिरपेक्ष समाज में सभी को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है। वह स्वेच्छा, अपनी इच्छा से किसी भी धर्म को मान करके उसका पालन और अनुसरण कर सकते हैं। व्यक्ति उसका शांतिपूर्वक प्रचार और प्रसार कर सकता है। धार्मिक विश्वास और मान्यताएं व्यक्तिगत होती हैं। जो धार्मिक विश्वास हैं वो आपकी अपनी व्यक्तिगत हैं, इंडिविजुअल हैं, पर्सनल हैं, ठीक है। और अतः व्यक्ति अपनी इच्छा से किसी भी धर्म को अपना सकता है, आप उस पर कोई जोर जबरदस्ती दबाव नहीं बना सकते। सभी को धार्मिक स्वतंत्रता है। ओके, धार्मिक हस्तक्षेप का न होना।
देखिए, इसकी बात करते हैं, क्योंकि धर्म एक व्यक्तिगत मामला है, पर्सनल मामला है, अतः राज्य एवं समाज व्यक्ति के धार्मिक जीवन पर किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करते हैं। परंतु सुनिए मेरी बात, इसको अगर आगे बढ़ाना हो, परंतु कभी-कभी जन कल्याण को ध्यान में रख करके, लोगों के कल्याण को ध्यान में रख करके, उनकी भलाई को ध्यान में रख करके, ये सामाजिक कुरीतियों से छुटकारा पाने के लिए धर्म एवं धार्मिक मसलों पर अपना हस्तक्षेप करते हैं, परंतु इससे इसकी धर्मनिरपेक्षता की भावना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। किसी धर्म विशेषता से संबंधित न होना। धर्मनिरपेक्ष समाज या राज्य का किसी भी धर्म विशेष से कोई लेना देना नहीं होता है, जैसा कि राधाकृष्णन ने कहा है। धर्मनिरपेक्ष का अर्थ अधर्मी या संकुचित धार्मिकता पर चलना नहीं है। आप किसी भी विशेष धर्म को नहीं मान रहे, इसका मतलब ये नहीं कि आप अधर्मी हैं, आपका धर्म में कोई विश्वास नहीं है। आप धर्मनिरपेक्षता का मतलब है आप किसी धर्म को मान रहे हैं या सभी धर्मों को बराबर मान रहे हैं, ठीक है। वर्ण पूर्णतः आध्यात्मिक है। ऐसा समाज या राज्य अपने को किसी धर्म विशेष के साथ नहीं जोड़ता है। और इसकी लास्ट वन विशेषता यह है, धार्मिक शिक्षा के स्थान पर धर्मनिरपेक्ष प्रकार की शिक्षा पर बल दिया जाए। धर्मनिरपेक्ष समाज में राज्य के द्वारा किसी प्रकार की कोई धार्मिक शिक्षा प्रदान नहीं की जाती है। धर्मनिरपेक्ष जो समाज होता है उसमें राज्य के द्वारा किसी प्रकार की कोई धार्मिक शिक्षा प्रदान नहीं की जाती है और किसी धर्म विशेष से संबंधित शिक्षण संस्था की राज्य सहायता नहीं करता है। यानी कोई भी अगर किसी विशेष धर्म से जुड़ा हुआ कोई शिक्षण संस्था है, कोई ऐसा विद्यालय जो किसी विशेष धर्म के बच्चों को ही एडमिशन देता हो, है ना, उसकी सहायता राज्य नहीं करेगा। ओके, इसमें नैतिकता जो भी सरकार की तरफ से उसको सहायता दी जा सकती थी वो उसको नहीं देगा राज्य। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर धर्म के बच्चों को पढ़ा रहा है, किसी पर्टिकुलर धर्म को जो है कि मानता है, ठीक है। इसमें नैतिकता और चरित्र निर्माण संबंधी शिक्षा पर बल दिया जाता है। इसमें समाज को एकीकृत करने, इंटीग्रेट करने हेतु विभिन्न धर्मों के आदर्शों को सम्मिलित किया जाता है। यानी कि धार्मिक शिक्षा के स्थान पर आप धर्मनिरपेक्ष प्रकार की शिक्षा पर बल दीजिए ताकि बच्चा हर एक धर्म को समान भावना, समान एक नजरिए से देख पाए। अब देखिए, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता संबंधी क्या-क्या प्रावधान है। Very important, too much important topic आज हम लोग क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि वेरी शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन, हर एक चीज को डीपली समझना पड़ेगा। भारतीय संविधान में धार्मिक धर्मनिरपेक्षता संबंधी प्रावधान, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता संबंधी प्रावधान इस प्रकार है। नंबर एक, संविधान की प्रस्तावना। देखिए, संविधान में सन 1976 में बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ दिया गया। धर्मनिरपेक्ष शब्द हमारे संविधान में कब जुड़ा? बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत 1976 में। भारत में संविधान में यह शब्द पहले से विद्यमान पंथ निरपेक्षता की भावना को और प्रबल बनाने के लिए जोड़ा गया था। आर्टिकल 14 की अगर बात करें, जिसमें लिखा है विधि के समय समानता का अधिकार, देखिए इसके अंतर्गत विभिन्न धर्मों के सभी लोगों को एक समान माना जाएगा। अब जितने भी विभिन्न जो धर्मों के लोग हैं सभी को एक समान माना जाएगा। कहा गया है राज्य द्वारा भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष क्षमता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं रखा जाएगा। विधि का मतलब यहाँ पे कानून, कानून के नजरिए से सभी एक समान है, किसी में कोई भेदभाव नहीं है, चाहे कोई व्यक्ति किसी भी धर्म विशेष आस्था में आस्था रखता हो। ठीक है, अच्छा मैंने आपको बताया नहीं कि हम Paid Notes भी प्रोवाइड कराते हैं। अगर आप हमारे Paid Notes लेना चाहें, B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप हैं, लखनऊ से अगर आप B.Ed कर रहे हैं या कानपुर से B.Ed कर रहे हैं, तो आप हमें इस नंबर पर मैसेज करके आप हमारे नोट्स ले सकते हैं। उसके लिए आपको फीस पे करनी होती है। B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के कंप्लीट नोट्स की फीस 300 होती है। ठीक है, अगर आप फीस पे करते हैं तो नोट्स आपको Whatsapp पे पीडीएफ फॉर्म में मिल जाते हैं। हमारे नोट्स पढ़ने के बाद आपको बाहर से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। हम आपको शॉर्ट, वेरी शॉर्ट, लॉन्ग सारे क्वेश्चंस अवेलेबल कराएंगे। 9628182649 देखिएगा। आर्टिकल 15 की अगर हम बात करें तो धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा कि आप किस धर्म के हैं, आपका मूल वंश क्या है, आपकी जाति क्या है, आपका लिंग क्या है, या आप किस जन्म स्थान पर पैदा हुए हैं, जन्म स्थान आपका क्या है, इस आधार पर कोई भेदभाव नहीं, आप सभी समान हैं। इस धारा के अनुसार भारत का कोई भी राज्य भारत के नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म आदि के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। वहीं पर आर्टिकल 15 और 15(2 और 3 में कहा गया है सार्वजनिक स्थानों पर आने जाने की समानता का अधिकार है। आप किसी भी सार्वजनिक स्थानों पर आ जा सकते हैं, धर्म विशेष के नाम पर आपको नहीं रोका जाएगा। जो 15(2 है इसके अंतर्गत सभी व्यक्तियों को बिना किसी भेदभाव के व्यवसायों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटल और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों पर प्रवेश का अधिकार है। आर्टिकल 15(3 के अंतर्गत पूर्णतया या आंशिक राज्य निधि से पोषित या साधारण जनता के प्रयोग के लिए कुओं, तालाब, स्नानघरों, सड़कों और सार्वजनिक स्थानों के प्रयोग का अधिकार सर्व सामान्य जनता को दिया गया है। आर्टिकल 16 की अगर बात करें, लोक सेवाओं में अवसरों की समानता, इसमें सभी लोग बिना किसी भेदभाव के अपनी योग्यता के आधार पर सरकारी नौकरी प्राप्त कर पाएंगे। इसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। सभी को लोक सेवा में अवसरों की समानता, सभी को एक समानता की भावना से देखा जाता है, सभी समान हैं। इसमें क्या होगा, आपको जो सर्वश्रेष्ठ योग्यता रखता होगा उसको नौकरी दी जाएगी। आपके धर्म से मतलब नहीं है, आपके जाति से मतलब नहीं है, आपके मूल वंश से मतलब नहीं है, आपके जन्म स्थान से मतलब नहीं है। वहीं पर आर्टिकल 17 में कहा गया है अस्पृश्यता का अंत, यानी कि जो पहले छुआछूत था उसमें इसका अंत किया गया है। इसमें अस्पृश्यता यानी छुआछूत को निषिद्ध माना गया है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो ये निषिद्ध है, आप ऐसा आप नहीं कर सकते, छुआछूत आप नहीं मान सकते, किसी ऐसा नहीं कर सकते कि वो नीची जाति का उसने आपको टच कर दिया तो आप जो है विशुद्ध हो गए।
आर्टिकल 25 में कहा गया है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को धर्म की स्वतंत्रता है, वह किसी भी धर्म में विश्वास रख सकता है, कोई उसे रोक नहीं पाएगा। आर्टिकल 26 में कहा गया है धार्मिक संस्थाएं स्थापित करने का अधिकार है, आप धार्मिक संस्थाएं स्थापित कर सकते हैं। इसके अंतर्गत धार्मिक संस्थाओं की स्थापना करना, उनका प्रबंध करना, अपने धर्म से संबंधित कार्यों को करना, धार्मिक कार्यों के लिए चल और अचल संपत्ति प्राप्त करने का अधिकार भी दिया गया है। आर्टिकल 27 कहता है धर्म के नाम पर कर लगाने पर प्रतिबंध है। इसके अंतर्गत भारत के किसी भी राज्य के द्वारा किसी भी नागरिक को किसी भी प्रकार का कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये कुछ इसमें प्रावधान थे हमारे संविधान में धर्मनिरपेक्षता को लेकर के। ठीक है, हमारा जो भारतीय संविधान है उसमें धर्मनिरपेक्षता से संबंधित कुछ प्रावधान थे, जिसमें क्या कहा गया है आपने समझा, विधि के समक्ष समानता है, यानी कानून के नज़र में सब बराबर है। आपको किसी भी धर्म, मूल, वंश, जाति के स्थान पर आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं, चाहे वो सार्वजनिक भोजनालय हो गए, होटल हो गए, या जैसे कुएं तालाब हो गए, आप सब जगह आपको आने जाने का अधिकार है, आपके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। जो धारा 16 है उसमें कहा गया कि आज जो भी सरकारी नौकरी मिलेगी उसके लिए आप सभी समान हैं, जो श्रेष्ठ योग्यता रखेगा उसको नौकरी मिलेगी, आपकी जाति से मतलब नहीं है, आपके धर्म से मतलब नहीं है। आर्टिकल 17 में यह कहा गया कि अस्पृश्यता का अंत किया गया है, इसमें छुआछूत को निषिद्ध माना गया है। आर्टिकल 27, 25 कहता है इसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को धर्म की स्वतंत्रता है, वो किसी भी धर्म में विश्वास रख सकता है। आर्टिकल 26 में कहा गया है कि आप किसी भी धार्मिक संस्था की स्थापना कर सकते हैं, उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं और अपने धर्म से संबंधित कार्यों को आप कर सकते हैं। आर्टिकल 27 में कहा गया है कि धर्म के नाम पर कर लगाने पर का प्रतिबंध है। इसके अंतर्गत भारत के किसी भी राज्य के द्वारा किसी भी नागरिक को किसी भी प्रकार का कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। अब धर्मनिरपेक्षता को प्रोत्साहित करने वाले क्या-क्या कारक हैं, हम उनकी बात करेंगे, देखिएगा, फिर हमारी ये क्लास एंड हो जाएगी। लास्ट टॉपिक है इसका, और इससे पहले जो हमने क्लासेस कराई उनको जरूर देखिएगा, बहुत ही लाजवाब क्लासेस हैं। धर्मनिरपेक्षता को प्रोत्साहित करने वाले कारक। भारतीय सभ्यता में, सभ्यता में सभी धर्मों एवं मतों का आदर करने की एक विशेष भावना विद्यमान है। भारतीय सभ्यता में सभी धर्मों एवं मतों का आदर करने की एक विशेष भारत, भारत जो हमारे भारत का कल्चर है, हमारे भारत की जो संस्कृति है, वो सभी धर्मों में और सभी मतों का आदर करने की एक विशेष भावना उसके अंदर है। भारतवर्ष में राष्ट्रीय शिक्षा की कल्पना भी धर्मनिरपेक्ष शिक्षा के रूप में की गई। भारत में धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देने वाले कारक क्या-क्या हैं, किन-किन से ऐसे कौन से कारण हैं जिनसे धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा मिलता है।
स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए भारत में रहने वालों ने धार्मिक और जातीय भेदभाव को भुला करके, जो धार्मिक और जातीय भेदभाव थे उनको भुला दिया, एक साथ मिल करके अपने प्रयास किए। इसी कारण स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सभी धर्मों को समान अधिकार प्रदान किया गया। वहीं पर राजनीतिक जल दल जो है, देश के सभी राजनीतिक दलों जैसे कि कांग्रेस, समाजवादी दल आदि को धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देने में बहुत सहयोगी माना गया है। कांग्रेस, समाजवादी दल, इन्होंने धर्मनिरपेक्षता को काफ़ी अधिक बढ़ावा दिया है। डॉक्टर राधाकृष्णन के शब्दों में कहा गया है कि पंडित नेहरू का मुख्य उद्देश्य लोगों के मन में से धर्म के अतार्किक तत्वों को निकालना था, जिससे कि धर्मनिरपेक्षता आगे बढ़ सके। वहीं पर नगरीकरण और औद्योगिकरण की अगर बात करें, धर्मनिरपेक्षता की प्रक्रिया में औद्योगिकरण और नगरीकरण बहुत सहायक है, कारक है, क्योंकि नगरों और उद्योगों में विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं और कंधे से कंधा मिलाकर काम करते हैं। जो भी औद्योगिकरण है, जो भी नगरीकरण है, मान लीजिए औद्योगिकरण, मान लीजिए कोई फैक्ट्रीज हैं, उसमें क्या है कि सभी धर्मों के लोग काम कर रहे हैं, सभी एक दूसरे से कंधे से कंधा मिला करके चल रहे हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हों। तो यहाँ पे क्या है, जब लोग साथ रहते हैं, एक साथ काम करते हैं, एक साथ उठ, उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं, तो धर्म वहाँ से हट जाता है। सिर्फ और सिर्फ जो है कि एक प्रेम की भावना होती है और इस तरीके से धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा मिलता है। वेस्टर्नाइजेशन, पश्चिमीकरण की अगर बात करें, अंग्रेजों ने भारत में नवीन प्रौद्योगिकी, यातायात, संचार, रेल, शिक्षा, डाक, नवीन ज्ञान एवं नई धारणाओं का प्रारंभ किया, जिससे भारत में सामाजिक सुधारों को बल प्राप्त हुआ। इस प्रकार भारत में बुद्धिवाद, मानवतावाद और तार्किक विचारों ने जोर पकड़ा, जिसके फलस्वरूप भारत में धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा मिला। नवीन शिक्षा पद्धति, नई एजुकेशन, नया एजुकेशन सिस्टम की अगर बात करें, आधुनिक समय में शिक्षा प्रत्येक जाति धर्म के लोगों के लिए है, किसी विशेष धर्म के लिए नहीं है, तथा पिछड़े और स्त्रियों के लिए समान शिक्षा की व्यवस्था है, जिससे लोगों के व्यवहार में परिवर्तन आया और लोग धर्मनिरपेक्षता की ओर बढ़ने लगे, क्योंकि यहाँ पे सबको समान अवसर दिया गया है। सरकारी प्रयास किए गए जिससे कि धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा मिला। भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रत्येक नागरिक को एक समान मौलिक अधिकार प्राप्त हैं, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है और संविधान के अंतर्गत भी पिछड़ी जातियों को ऊपर उठाने का प्रयास किया गया, जिससे समाजवादी समाज की स्थापना हो सके और धार्मिक सहिष्णुता को बढ़ावा मिल सके। तो प्यारे दोस्तों, ये हमारा था धर्मनिरपेक्षता। इससे पहले की क्लासेस भी अगर आपने नहीं देखी है तो उनको जरूर देखिएगा, आपके लिए रामबाण सिद्ध होने वाली हैं। क्वेश्चन सारे आपको यहीं से मिलेंगे जो मैं पढ़ा रहा हूँ। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आपके ये टॉपिक्स जो कॉमन है वो आपके लिए बहुत हेल्प करेंगे। और जो हमारे नोट्स होते हैं वो सिर्फ कानपुर यूनिवर्सिटी वालों को हम नोट्स प्रोवाइड कराते हैं और लखनऊ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को हम नोट्स प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। बाकी यूनिवर्सिटीज़ वाले स्टूडेंट्स अपना वीडियो से हेल्प लेते रहें, पूरी हेल्प की जाएगी। Thank you so much. हमारे नोट्स अगर आपने अभी तक नहीं लिए तो इस नंबर पर मैसेज करके नोट्स ले सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।